नमस्कार, मैं शिवम हूं, आप The HD News देख रहे हैं। पश्चिम बंगाल में चुनाव जारी है, इस कोरोना के बीच भी चुनाव हो रहा है। आज सातवें चरण का चुनाव होना था। पांच जिलों के चौंतीस विधानसभा सीटों पर यह चुनाव जारी है। साढ़े नौ बजे तक जो आंकड़ा आया था वो लगभग सत्रह प्रतिशत जो है वोट गिर चुके थे और अभी भी चूंकि वोटिंग जारी है, जो कि समय है, समय सुबह सात बजे से लेकर शाम के साढ़े छः बजे तक का समय है और इसी वजह से अभी भी वोटिंग जारी है। वोटिंग में क्या कुछ खबर आएगी हम आपको बताएंगे। फिलहाल आपको ये बता दें कि वहां पर सात सौ से ज़्यादा केंद्रीय पुलिस बल मौजूद है। पश्चिम बंगाल में अभी जो चुनाव हो रहे हैं, आज के जो चुनाव है उस चुनाव में बारह हज़ार से ज़्यादा मतदान केंद्र हैं, जहां पर सात सौ से ज़्यादा केंद्रीय बलों की जो तैनाती है वो है, कंपनियों की तैनाती है। आप सोच सकते हैं किस तरह से पश्चिम बंगाल का चुनाव करवाया जा रहा है। सात सौ से ज़्यादा केंद्रीय बलों के कंपनी का तैनाती करना ये एक अहम हो जाता है। बारह हज़ार से ज़्यादा मतदान केंद्र हैं, वो इसलिए कि कोरोना का काल है। कोशिश तो चुनाव आयोग द्वारा किया जा रहा है कि किसी तरह इस कोरोना काल में लोगों को कोरोना से बचाया जाए और इस तरह से चुनाव करवाया जाए कि लोगों पर कम इफेक्ट पड़े। आपको पता है कि देश में तीन लाख से ज़्यादा प्रतिदिन जो है वो कोरोना का आंकड़ा आ रहा है और इसीलिए आज का जो चुनाव हो रहा है उसमें भी यही सब बातें ध्यान में रखी जा रही है। चुनाव आयोग की तरफ से स्ट्रिक्टली बोला गया है कि आप कोरोना के गाइडलाइंस को फॉलो करें ताकि लोग बच सके कोरोना से और अपनी जान बचा सके, दूसरों की जान भी बचा सके। तो फिलहाल के लिए इतना ही। अभी की खबर है कि अभी वोटिंग जारी है। आठवें चरण का भी चुनाव होना है पैंतीस विधानसभा सीटों पर और आठवें चरण का चुनाव उनतीस तारीख को होगा। उसके बाद दो मई को फैसला आएगा कि पश्चिम बंगाल का सरताज किसके मत्थे चढ़ेगा। आप जुड़े रहिए The HD News के साथ, हम आपको बताएंगे, हर खबर अपडेट करेंगे।